हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 18 जनवरी 2022 और The Hindu News Analysis में आप सबका हार्दिक स्वागत है। अगर आपको इस Newspaper की पीडीएफ कॉपी चाहिए तो आपको मिलेगी Telegram पर, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, या सीधा Parivartan IAS Academy Telegram पर लिखकर भी आप लोग सर्च कर सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे जो फ्रंट पेज पे कई सारे न्यूज़ है, उनमें कुछ छोटी और बहुत ही इंपॉर्टेंट भी कुछ इन्फॉर्मेशन है, सबके बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर जो मेंशन किया गया है पंजाब पोलिंग ना ऑन फरवरी 20। आपको पता होगा 2022 की शुरुआत में देश के 5 राज्यों के अंदर विधानसभा चुनाव हो रहे हैं। इन्हीं 5 राज्यों में से एक है पंजाब, और पंजाब के अंदर जो इलेक्शन होने वाले थे पहले 15 फरवरी को होने वाले थे, लेकिन 15 फरवरी के बाद, अ, को एक्सटेंड कर दिया गया, चेंज कर दी गई डेट, अब 20 फरवरी को वहाँ पर इलेक्शन होंगे। क्यों किया गया है, इसके पीछे एक वजह है। देखिए यहाँ पर 15 फरवरी को इम्पोर्टेंट गुरु रविदास जी की बर्थ जयंती है, तो इसके उपलक्ष्य पर कि, अ, वहाँ की पॉलिटिकल पार्टीज़ ने बोला इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को, क्योंकि 15 फरवरी को बहुत सारे लोग जो है वो वाराणसी के अंदर जाएंगे, इसलिए इस डेट को चेंज कर दिया जाए। और पंजाब के अंदर, अ, ये माना जाता है कि दलित समुदाय के लोग या अनुसूचित जन-, अ, जाति के जो एक तरीके से कैटेगरी के अंदर जो आते हैं वो लगभग 30% के आसपास है। इतनी बड़ी संख्या में अगर लोग एक, एक तरीके से फॉलो करते हैं, क्योंकि गुरु रविदास जी बहुत ही इंपॉर्टेंट एक स्पिरिचुअल गुरु की तरह इनके लिए है, और उस कॉन्टेक्स्ट में अगर इतनी बड़ी संख्या में लोग जो है वो वाराणसी के अंदर जाएंगे, वाराणसी क्योंकि गुरु रविदास जी का बर्थ प्लेस है, वहाँ पर उनकी विजिट होगी, तो उस कॉन्टेक्स्ट में बहुत सारे लोग वोट नहीं कर पाएंगे। तो इस कॉन्टेक्स्ट को ध्यान में रखते हुए इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने भी डिसीजन लिया कि पोस्टपोनमेंट कर दिया गया है, 15 फरवरी की बजाय अब 20 फरवरी को वहाँ पर एक पोलिंग होगा। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के पास सारी अथॉरिटी है कि वो डेट के अंदर चेंजेस कर सकते हैं, टाइमिंग के अंदर चेंजेस कर सकते हैं, तो उनके पास प्रॉपर इसको लेकर अथॉरिटीज़ है। ठीक है, ये बेसिक सी एक इन्फॉर्मेशन है। इसके अलावा गुरु रविदास जी के बारे में बता दूं, अ, बहुत ही इंपॉर्टेंट भक्ति, अ, मोमेंट के अंदर बहुत ही इंपॉर्टेंट एक लीडर है। अगर आपने सूफी और भक्ति मोमेंट पढ़ा हो तो भक्ति मोमेंट के अंदर आप देखेंगे गुरु रविदास जो बहुत सारे गुरुज के बारे में आपको पढ़ने को मिलेगा, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट ये चैप्टर है। इवन यूपीएससी मेंस के अंदर जो हिस्ट्री का टॉपिक है उसको लेकर कई बार सवाल हुए और प्रीलिम्स में भी इस तरह के सवाल आपको देखने को मिलेंगे। इसके ठीक राइट हैंड साइड जो कि आज की मेन न्यूज है वो ये, two Indians a Pakistan killed in UAE tanker blast. UAE के अंदर एक टैंकर ब्लास्ट होता है, वहां पर दो भारतीय और एक पाकिस्तानी की हत्या कर दी जाती है। ये पूरा मामला क्या है, पूरा इशू क्या है, और इस पूरे सिनेरियो को हम समझेंगे। यमन के हाउती रेबल ने ये क्लेम किया कि ये एक रिस्पॉन्सिबिलिटी ली है इस पूरे अटैक को। इस कॉन्टेक्स्ट को थोड़ा समझना पड़ेगा आपको बैक डेट में जाके।
यहाँ पर अगर आप ज्योग्राफिकली यमन की ज्योग्राफिकल लोकेशन को देखेंगे तो ये यमन की ज्योग्राफिकल लोकेशन है, ठीक। यमन और साउथ सूडान माने जाते हैं दुनिया की ऐसी कंट्री जो वर्स्ट एक, अ, ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस फेस कर रही है। यमन के अंदर दो पार्ट हैं, ठीक। एक ग्रुप में सऊदी अरेबिया और यूएई है जो कि, अ, एक तरीके से काउंटर करते हैं, और दूसरे ग्रुप में जो जब भी आपने वर्ड सुना हाउती रेबल, इसको सपोर्ट करता है ईरान। इन, इनडायरेक्टली माना जाता है कि ईरान इसको रे-, अ, तरीके से सपोर्ट करता है। तो इन दोनों के आपस में एक तरीके से यहाँ पर लगातार अटैकिंग होती रहती है, और कई बार जो हा-, हाउती रेबल है वो सऊदी अरेबिया और यूएई पर अटैक करते हैं। ये उसी अटैक का एक रिजल्ट है जिनमें क्योंकि यूएई की यहाँ पर बहुत ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट है, तो यमन भी यहाँ पर, अ, यूएई के जो एक तरीके से एक टैंकर है, ऑयल टैंकर, उस पर अटैक किया जिसके अंदर दो भारतीय और एक पाकिस्तानी उसकी हत्या कर दी जो यहाँ पर काम करते मारे थे, यानी एक तरीके से वर्कर थे या यहाँ पर जॉब करते थे। इस पूरे कॉन्टेक्स्ट के अंदर दो इंडियन और एक पाकिस्तानी किल, अ, मारे गए, और इसके अंदर Abu Dhabi national air company, oil company जो इसके अंदर इन्वॉल्व थी, माना जाता है कि ड्रोन के थ्रू ये अटैक हुआ है, ठीक है। इसके बाद यूएई के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं शेख अब्दुल बिन जायद अल नहयान, इन्होंने बोला कि ये एक्सप्लोजन जो है एक तरीके से काउडली एक्ट ऑफ टेररिज्म की तरह है। ऐसा नहीं है इस तरह के अटैक पहले नहीं हुए, इससे पहले भी इस तरह के अटैक हुए हैं। इवन यहाँ पर ये माना गया था इससे कुछ दिन पहले ही एक यहाँ की जो शिप है उसको सेज कर लिया था इन रेबल ने रेड सी के अंदर यम, यमनी कोस्ट के आसपास, जिसमें कई दिनों तक जो सेवन इंडियन जो है उसमें एक तरीके से इन्होंने, अ, उनको किडनैप कर लिया, इनको अरेस्ट कर लिया था। रेड सी की अगर आप ज्योग्राफिकल लोकेशन देखेंगे ये बहुत इंपॉर्टेंट एक प्लेस है, और यहाँ पर जो कंट्रीज़ हैं यमन हो, जिबूती हो, या यहाँ पर अगर आप देखेंगे सोमालिया, इन कंट्रीज़ में सोमालिया खासकर जानी जाती है पायरेसी को लेकर, समुद्री जलदस्यु को लेकर, गल्फ ऑफ अदन से लेकर रेड सी, और रेड सी से होते हुए स्वेज कैनाल, और बाद में कहाँ पर जाएगी मेडिटेरेनियन सी के अंदर। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये रूट है। इसके अलावा यहाँ पर रेड सी और गल्फ ऑफ अदन के ठीक बीच में एक इम्पॉर्टेंट स्ट्रेट है, मंदाब अल, इस तरह की कोई स्पॉट है, बाब अल मंदाब स्ट्रेट, सॉरी बाब अल मंदाब स्ट्रेट जो है वो है। और ये कुछ इंपॉर्टेंट ज्योग्राफिकल प्लेसेस आपको देखने को मिलेंगे। बाकी पूरी इसमें बताया गया जिम्मेदार को उनको, आ, हम लोग छोड़ेंगे नहीं, वो सारी चीज़ें बताई गई है, ठीक है। तो ड्रोन अटैक ही माना गया कि ड्रोन के थ्रू हमला किया गया। अब एक और पॉइंट इसके अंदर देखेंगे जो कि इंडिया, क्योंकि इंडिया के पर्सपेक्टिव में इंपॉर्टेंट है। हमारी एक इंपॉर्टेंट एजेंसी जिसका नाम है नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, वो अब डिटेल गैदर कर रही है कि जो एक्सप्लोजन हुआ है और जिस जो इन्वॉल्व थे इसके अंदर उसके बारे में। उसके अलावा अगर आपको याद हो 2019 में नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के थ्रू के अंदर अमेंडमेंट किया गया था इसके एक्ट के अंदर, और इसको पावर किया गया था कि ये एम्पावर की, कि ये इन्वेस्टिगेट कर सकती है कहाँ पर, जहाँ पर इंडियंस इन्वॉल्व होंगे, चाहे इंडिया के अंदर हो या बाहर हो। इवन इसको साइबर क्राइम और ह्यूमन ट्रैफिकिंग के अलावा दूसरे इस तरह के इश्यूज़ को लेकर भी इसमें पार्टिसिपेशन को एक तरीके से इसके रोल को बढ़ा दिया गया था। इसके अलावा यहाँ पर एनआईए की जो टीम है ये यूएई के काउंटर पार्ट से डिस्कशन कर रही है और फैक्ट गैदर करने की कोशिश कर रही है कि इस पूरे सिनेरियो का इवेंट क्या हुआ, कैसे एक्सप्लोजन हुआ और किस तरीके की पूरी की पूरी घटना है, उन सब के बारे में जानकारी जो है नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी जो है वो गैदर कर रही है। इसके बाद एक इम्पोर्टेंट कॉन्फ्रेंस होती है, अगर आपको याद हो तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जो है जनवरी में एक इंपॉर्टेंट मीटिंग होती है, क्योंकि कोविड नाइन्टीन है, कोविड नाइन्टीन की वजह से वर्चुअल समिट तो है। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम एक एनजीओ है और वहाँ पर दुनिया भर के बिजनेसमैन हो, पॉलिटिकल लीडर्स हो, उसके अंदर पार्टिसिपेशन करते हैं। दुनिया की इकोनॉमी को लेकर आ, क्या इश्यूज है, क्या फ्यूचर प्लानिंग हो सकती है, उनके बारे में डिस्कशन करते हैं। उसी के अंदर भारत के प्राइम मिनिस्टर साहब ने वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की जो मीटिंग है उसको जो एड्रेस किया और उसके अंदर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में मेंशन किया, जैसे India helping the world deal with pandemic, दुनिया को कैसे पेंडेमिक्स में मदद करने के लिए और एक तरीके से सॉर्ट आउट करने में, डील करने में कैसे भारत मदद कर रहा है, उसको लेकर डिस्कशन किया गया, बताया गया। और भारत में कैसे बहुत सारी लाइफ को भारत ने बचाया है, इसी चीज़ को लेकर वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का जो दावोस, दावोस इंपॉर्टेंट वहाँ का शहर है और 2022 की समिट की अगर हम बात करते हैं, दावोस जो कि स्विट्ज़रलैंड के अंदर है, 2022 की समिट में बताया गया कि हमारे डॉक्टर्स ने, हमारे हेल्थ प्रोफेशनल ने कैसे लोगों का और पूरी दुनिया का विश्वास जीता है एक्सीलेंसी के थ्रू। आज भारत जो है थर्ड लार्जेस्ट फार्मा प्रोड्यूसर है और कोविड नाइन्टीन के टाइम पे जब भारत एक तरीके से एक विजन लेकर चलता है वन अर्थ वन हेल्थ, यानी पूरी दुनिया के लिए हेल्थ को लेकर जो प्रायोरिटी दी जानी चाहिए, इससे हम लोग करोड़्स ऑफ लाइफ जो है वो बचा सकते हैं इसेंशियल मेडिसिन के थ्रू, वैक्सीन के थ्रू बहुत सारे देशों के अंदर। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट अगर आप देखेंगे कि भारत जो है वो दुनिया भर को वैक्सीन प्रोवाइड करता है। इसके अलावा भारत जो है फार्मा इंडस्ट्री के अंदर बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले, प्ले करते हैं, खासकर जेनरिक मेडिसिन में या एक तरीके से अफोर्डेबल वैक्सीन प्रोवाइड करने के कॉन्टेक्स्ट में। इसी पेंडेमिक ने हमें और पूरी दुनिया को कि एक तरीके से रिफॉर्म करने को लेकर भी आ, हमें फोर्स किया है और इसीलिए भारत जो है बहुत सारे आ, ऐसे रिफॉर्म जो है इंट्रोड्यूस कर रहा है, जैसे फ्री ट्रेड एग्रीमेंट को लेकर हम लगातार बातचीत कर रहे हैं, चाहे ऑस्ट्रेलिया हो, यूके हो, यूएई हो, इसराइल हो और कनाडा हो, बहुत सारी कंट्रीज़ के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट को लेकर भारत जो है लगातार नेगोशिएशन कर रहा है। इसके अलावा हम लोग जो एंटरप्रेन्योरशिप जो है उसको प्रमोट, उसकी स्पिरिट को प्रमोट करने को लेकर भी काम कर रहे हैं। तो एक स्पीच बेसिकली बताई गई है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के अंदर भारत के प्राइम मिनिस्टर साहब ने क्या स्पीच दी उसी के बारे में मेंशन किया गया। अब एक सवाल आप लोगों के लिए है, वो सवाल ये है, और यूपीएससी भी इसको लेकर कई बार सवाल पूछ चुकी है। देखिए वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जो यहाँ पर मेंशन किया गया है ये बहुत सारी रिपोर्ट पब्लिश करता है, जैसे IMF world global economic outlook की बात करते हैं तो आईएमएफ प्रेजेंट करता है वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक सॉरी।
इसी तरीके से ये भी बहुत सारी रिपोर्ट पब्लिश करता है। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम कौन कौन सी मेजर रिपोर्ट पब्लिश करता है, उनके नेम जो आपको नीचे कमेंट करना, जितनी भी रिपोर्ट पब्लिश करता है उन सब के नेम आपको नीचे कमेंट करने हैं। इसके ठीक राइट हैंड साइड जो है यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने एक तरीके से कंसर्न जताया कि थर्ड वेव के अंदर जो है बच्चे और ज़्यादा प्रभावित हो रहे हैं। प्रभावित कैसे हो रहे हैं कि बड़ी संख्या में बच्चे जो है ऑर्फन हो रहे हैं या उनको अबेंडन यानी छोड़ दिया जा रहा है। इसको लेकर एक पिटीशन फाइल करी गई थी और इस पिटीशन में ये बताया गया कि ब्यूरोक्रेसी जो है बिजी हो सकती है कोविड नाइन्टीन फाइट करने को लेकर, लेकिन आप रिस्पॉन्सिबिलिटी से भाग नहीं सकते। थर्ड वेव के अंदर और ज़्यादा इश्यूज देखने को मिल सकते हैं। एक एस्टिमेशन है कि पंद्रह लाख बच्चे जो है इस तरह के हैं जो स्ट्रीट्स के अंदर आपको देखने को मिलेंगे, या तो उनको अबेंडन कर दिया, छोड़ दिया गया है, या फिर एक तरीके से आप देखेंगे कि उनके पेरेंट्स एक्सपायर हो गए। इसको लेकर आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है उनको रेस्क्यू करना, रिहेबिलिट करना, और आप इससे बच नहीं सकते कि आपके पास स्टाफ नहीं है। अगर आपके पास स्टाफ नहीं है तो वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशन से मदद लीजिए, डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटी से मदद, मदद लीजिए, बट ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी। ये सरकार को एक तरीके से डायरेक्शन दी गई है। इसके बाद पेज नंबर थ्री पर एक पॉइंट आप देखेंगे जिसका नाम है गति शक्ति, गडकरी मेट साउदर्न लीडर, यानी भारत के जो मिनिस्टर हैं union road transport minister Nitin Gadkari साहब, उन्होंने सदर्न इंडिया के इंपॉर्टेंट स्टेट के जो रिप्रेजेंटेटिव है उनके साथ बातचीत करी गति शक्ति को लेकर। यहाँ पर गति शक्ति क्या है इसके बारे में थोड़ा सा पढ़ेंगे। और गति शक्ति की अगर हम बात करते हैं तो एक गति शक्ति बहुत ही इंपॉर्टेंट एक प्रोजेक्ट है जिसके अंदर अगर आप यहाँ पर आप हाईलाइटेड देखेंगे, प्राइम मिनिस्टर गति शक्ति इसका फुल फॉर्म है, एक डिजिटल प्लेटफॉर्म है जो भारत के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर की इंटीग्रेटेड प्लानिंग और इम्प्लीमेंटेशन और कनेक्टिविटी को लेकर जो है काम करेगा। बेसिकली बात ये है, पीएम गति शक्ति का सिंपल सा मतलब ये है कि देश के अंदर अलग-अलग डिपार्टमेंटल जो वर्क होते हैं जिसमें डिले हो सकता है, तो एक कोऑर्डिनेशन करना है और जो इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट है उसके अंदर तेज़ी लाना है, ठीक है। इसी को लेकर साउथ इंडिया के बहुत सारे लीडर्स से उनकी बातचीत हुई, अलग-अलग स्टेट ने अलग-अलग बात रखी कि हमें ये चाहिए, हमें वो चाहिए। और कुछ डेफिनेट सी बात है, जब अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टी की सरकार होगी तो पॉलिटिकल एलिगेशन भी लगते हैं, ठीक। तो वो सारी चीज़ें भी आपको नज़र आएगी। जैसे तेलंगाना ने ये एक तरीके से बताया कि तेलंगाना के पास काफ़ी अपॉर्चुनिटी है, और एक थोड़ा सा ख़राब भी मुझे लगा इन, इन्होंने जो बात बोली कि हैदराबाद में सारी अपॉर्चुनिटीज़ है, D R D O, D R D L, D M R R, R C L या DEFENCE कॉरिडोर के लिए हम लोग बिल्कुल एलिजिबल थे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली जो है ये जो DEFENCE इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन है ये बुंदेलखंड के अंदर लगा दिया गया, ठीक। लेकिन यहाँ पर ये समझना पड़ेगा पॉलिटिकल एलिगेशन अपनी जगह है, बुंदेलखंड वो रीजन है जहां पर बड़ी संख्या में रोजगार जनरेट करने की ज़रूरत है। दो राज्यों उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश एरिया को कनेक्ट करेगा और यहाँ पर बहुत सारे इश्यूज है वाटर को लेकर। इवन कई बार तो फसल, एक बेसिक जो फसल होती है वो भी यहाँ पर प्रोडक्शन नहीं हो पाता, तो उस कॉन्टेक्स्ट में लोगों के पास जॉब की अपॉर्चुनिटीज़ क्या होगी, ये इंपॉर्टेंट है। तो DEFENCE इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन कॉरिडोर केवल वहाँ पर लगाना जहाँ पर, अ, फैसिलिटीज़ है, तो ये कहीं ना कहीं न्याय नहीं होगा। और सोशल जस्टिस का जब कंसेप्ट पढ़ते हैं तो देश के हर एक, अ, एरिया के अंदर जहाँ पर बैकवर्ड एरिया, उस एरिया को भी या एक तरीके से किसी इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव से वो एरिया पिछड़ा है या कहीं ना कहीं प्रॉब्लम्स है, वहाँ पर भी हमें सेट करना पड़ेगा ताकि इंडस्ट्रियल कॉरिडोर बने, जॉब जनरेट हो, वहाँ पर इन्वेस्टमेंट बढ़े और एक तरीके से उस पर्टिकुलर एरिया का भी डेवलपमेंट हो। हैदराबाद में विकास हुआ है, इसको, इसको लेकर कोई डाउट नहीं है, वहाँ बहुत सारे इंस्टीट्यूशन फंक्शन करते हैं, बट सब कुछ हैदराबाद के अंदर नहीं हो सकता। देश के अलग-अलग हिस्सों में अलग-अलग इंस्टीट्यूशन सेटअप करने पड़ेंगे ताकि एक बैलेंस एस्टेब्लिशमेंट किया जा सके। इसके बाद पेज नंबर 8 पर जो टॉपिक है वो है tableaux rejected after due process. एक टॉपिक काफ़ी ज़्यादा हाईलाइटेड है और वो है टेबल्यूक्स, यानी, अ, जो झांकियाँ प्रेजेंट करी जाती है रिपब्लिक डे पर। कल मैंने एक शॉर्ट वीडियो के अंदर इसके बारे में डिस्कस भी किया है, डिटेल में मैंने डिस्कस किया है इसके बारे में कि टेबल्यूक्स जो है कैसे डिज़ाइन करी जाती है, कैसे सेलेक्ट करी जाती है, और ये टॉपिक 2-3 दिन से हाईलाइटेड है तो इसके बारे में मैंने पढ़ाया था। इससे ठीक पहले अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं, इससे ठीक पहले वाला वीडियो ही टेबल्यूक्स को लेकर है, आप वो वीडियो ज़रूर देखिए, आपको पूरा कंसेप्ट समझ में आएगा। अब बात करते हैं यहाँ पर मुद्दा क्या है। देखिए, तमिलनाडु, वेस्ट बंगाल और केरला गवर्नमेंट ने एक एलिगेशन लगाया सेंट्रल गवर्नमेंट पर कि उनके प्रपोजल जो है, जो उनकी टेबल्यूज है, ये जो झांकियाँ है, जैसे यहाँ पर केरला आपको नज़र आ रहा है, इनको रिजेक्ट किया गया है, ठीक है। और यहाँ पर एक तरीके से पूरा रिपब्लिक डे का जो सेलिब्रेशन है, जो, अ, टेबल्यूज है, उनको लेकर एक पॉलिटिकल चीज़ें नज़र आती है, ठीक। अब बात करते हैं क्या सारे की सारे दे-, देश में जो झांकियाँ अलग-अलग मा-, मान लेते हैं कि 36 यूटी और स्टेट है, ठीक है। इसके अलावा यूनियन, अ, मिनिस्ट्री के अंदर अगर आप देखेंगे, सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर लगभग 80, अ, मिनिस्ट्रीज या डिपार्टमेंट्स आते हैं, तो सबको इंक्लूड करना इट्स नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल। उसमें केवल सेलेक्टेड जो उनको पार्टिसिपेशन दिया जाता है। इसीलिए अगर सेलेक्टेड पार्टिसिपेशन होगा तो सबका प्रपोजल जो एक्सेप्ट नहीं हो सकता, उसमें कुछ रिजेक्शन हो गए। तो इसमें इन राज्यों की सरकारों का ओपिनियन है कि भाई ये जानबूझकर किया गया है, और सेंट्रल गवर्नमेंट का ये मानना है कि इसको लेकर एक पूरी एक्सपर्ट कमेटी होती है जो इस पूरे मामले को, अ, डिसीजन लेती है, ठीक है। मिनिस्ट्री ऑफ DEFENCE का एक इंपॉर्टेंट रोल होता है क्योंकि वो कहीं ना कहीं इसमें मैनेज करना है, इसको, अ, देखना है, परेड को कोऑर्डिनेट करना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। यहाँ पर बात की जा रही है कि तमिलनाडु, वेस्ट बंगाल और केरला ने एक तरीके से जो इनकी रे-, अ, टेबल्यू रिजेक्टेड करी, हालांकि ऑफिशियल अ, अभी लिस्ट नहीं आई है कि किन किन राज्यों की या कौन कौन सी मिनिस्ट्री या डिपार्टमेंट की या इंडिपेंडेंट इंस्टीट्यूशन की जो टेबल्यूज होंगी वो प्रेजेंट करी जाएगी। लेकिन यहाँ पर सबसे पहले वेस्ट बंगाल की चीफ मिनिस्टर ममता बनर्जी ने प्राइम मिनिस्टर साहब को लिखा कि आपने एक तरीके से, मैं पूरी तरीके से शौक हूँ और आपने एक तरीके से फेडरल स्ट्रक्चर को हार्म करने की कोशिश करी है। इसका इन्होंने एग्जाम्पल दिया क्योंकि इस बार जो इम्पोर्टेंट था 125, अ, बर्थ एनिवर्सरी है सुभाष चंद्र बोस जी की, नेताजी की, और उस टाइम पे उनकी टेबल्यू जो है प्रेजेंट की जाने वाली थी, अ, वेस्ट बंगाल के द्वारा, और बहुत सारे जो वेस्ट बंगाल के इंपॉर्टेंट डिग्निटरीज हैं उनकी भी जो हिस्टोरिकली उनकी भी आपको टेबल्यूज़ के अंदर, अ, फोटोग्राफ या उनके, अ, स्कल्पचर नज़र आते, लेकिन यहाँ पर उसको रिजेक्ट कर दिया गया। ठीक है, तो इसी चीज़ को लेकर ये बोला जा रहा है कि एक मिस इन्फॉर्मेशन जो फैलाई जा रही है, सेंट्रल गवर्नमेंट या DEFENCE मिनिस्ट्री के ऑफिशियल बोल रहे हैं कि इसमें मिस इन्फॉर्मेशन का सहारा लिया जा रहा है। यहाँ पर एग्जाम्पल दिया गया कि देश की बहुत सारी मिनिस्ट्री, और अगर आप देखेंगे इस बार 56 प्रपोजल, यानी पहले इनविटेशन भेजा जाता अलग-अलग स्टेट और यूटी को, मिनिस्ट्रीज़ को, उसके बाद प्रपोजल जो है वो रिसीव होते हैं। 56 प्रपोजल जो है रिसीव हुए थे और उनमें से 21 सेलेक्ट हुए। अगर 56 में से 21 सेलेक्ट होंगे तो कुछ रिजेक्ट भी होंगे। ठीक है, और ये जो एलिगेशन लगाया जाता है, इस एलिगेशन को DEFENCE मिनिस्ट्री जो है वो कंसिडर नहीं करती। उसके पीछे दो वजह है। पहला, जो भी प्रपोजल उसको एवेल्यूट करने के लिए एक कमेटी बनती है और कमेटी के अंदर रिन्यूड पर्सन होते हैं, चाहे वो आर्ट एंड कल्चर के हो, स्कल्पचर यानी मूर्तिकार हो, म्यूजिक, आर्किटेक्चर, कोरियोग्राफी, ये इसके अंदर पार्टिसिपेशन करते हैं। और अगर यहाँ पर एलिगेशन की बात करते हैं तो अलग-अलग राज्यों के बारे में बताया गया कि केरला के बारे में जो एलिगेशन लगाया कि केरला की जो इम्पोर्टेंट एक तरीके से, अ, टेबल्यू को रिजेक्ट किया गया, इससे ठीक पहले 2018 और 2021 में केरला की टेबल्यू इंक्लूड थी। तमिलनाडु ने एलिगेशन लगाया कि तमिलनाडु की, अ, जो टेबल्यू शामिल नहीं करी, 2016, 17, 19, 20 और 21 में इनकी शामिल थी। वेस्ट बंगाल 2016, 17, 19 और 21 इनकी भी टेबल्यू शामिल थी। अगर ये फेडरल स्ट्रक्चर को लेकर या एक तरीके से पॉलिटिकल इसमें इन्वॉल्वमेंट होती तो इन राज्यों की अल-, इन राज्यों में क्योंकि अलग राजनीतिक दलों की सरकार है तो इस हिसाब से तो इनकी शामिल ही नहीं होनी चाहिए थी। तो ये जो एलिगेशन है ये बिल्कुल सही नहीं है। और जहाँ तक नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी की, अ, बर्थ जयंती है उसको लेकर जो एलिगेशन लगाया जा रहा है ये भी सही नहीं, क्योंकि सी पी डब्ल्यू डी का जो, अ, प्रोजेक्ट है उसके अंदर नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जो टेबल्यू है उसको प्रेजेंट किया जाएगा। यहाँ पर इस तरह के एलिगेशन लगाना ये बिल्कुल सही नहीं है। इसके अलावा ये इंपॉर्टेंट एक सेलिब्रेशन होने वाला 2022 में दो वजह से, हालांकि इसमें थोड़ा सा कन्फ्यूजन भी है। एक तो 5 सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ के जो रिप्रेजेंटेटिव है या हेड ऑफ द स्टेट है वो पार्टिसिपेट करेंगे। हालांकि कोविड नाइन्टीन के बाद इसमें रिव्यू किया जाएगा कि वो, अ, वर्चुअली प्रेजेंट होंगे या फिजिकली प्रेजेंट होंगे। लेकिन एक और इसमें एडवांसमेंट किया गया, इस बार रिपब्लिक डे का जो सेलिब्रेशन है 24 जनवरी से नहीं 23 जनवरी से स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि 23 जनवरी को नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी का की जन्म जयंती है और इस दिन भारत सरकार ने डिसीजन लिया कि इसको पराक्रम दिवस के रूप में सेलिब्रेट किया जाए।
इसी तरीके से तमिलनाडु के सीएम हैं, उन्होंने भी सेंट्रल गवर्नमेंट का क्रिटिसिज्म किया कि बहुत सारे तमिलनाडु के रिन्यूड फ्रीडम फाइटर है उसका टेबल्यू प्रेजेंट की जाने वाली थी और उसको भी पार्टिसिपेशन करने के लिए उनके भी टेबल्यू को रिजेक्ट कर दिया गया। इसी तरीके से केरला ने भी एक तरीके से एलिगेशन लगाया कि भाई यहाँ पर एक इम्पोर्टेंट स्टेच्यू के अंदर श्री नारायण गुरु को जो प्रेजेंट करने था, लेकिन इसको भी कहीं ना कहीं कैंसिल कर दिया, इसको भी कहीं ना कहीं रिजेक्ट किया गया। तो पॉलिटिकल एलिगेशन आपको अलग-अलग राज्य सरकारों के द्वारा इस तरीके से देखना थोड़ा सा ख़राब लगता है जब देश के अंदर रिपब्लिक डे का सेलिब्रेशन होता है, क्योंकि अगर ये पॉलिटिकल लेवल पर इस ये सारी चीज़ें होने वाली थी या सरकार के ऊपर एलिगेशन लगाना कि आप जो अपोजिशन पॉलिटिकल पार्टी की जहाँ पर सरकार है वहाँ पर पार्टिसिपेशन नहीं हो रहा, तो ऐसा सही नहीं, क्योंकि इससे पहले मैंने बताया कि किन किन सालों में किन किन राज्यों की झांकियाँ जो है प्रेजेंट करी गई है, तो इसको लिंक करना पॉलिटिकल इवेंट से वो सही नहीं है। ये देश के लिए एक इम्पोर्टेंट इवेंट है और तब जब देश का, देश के अंदर संविधान लागू हुआ था तो इस तरह की चीज़ें होना थोड़ा सा ख़राब लगता है, और जब इंटरनेशनल डिग्नेटरीज इसके अंदर पार्टिसिपेशन करती है तब और ज़्यादा ख़राब इश्यूज लगते हैं। इसके बाद पेज नंबर टेन पे अगर हम बात करते हैं, दो इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको नजर आएगी। सबसे पहले वैक्सीनेशन जो है twelve to fourteen age group के लिए भी स्टार्ट हो सकती है मार्च के अंदर, ये इन्फॉर्मेशन दी गई है एन टी ए जी आई के चीफ के द्वारा। अब एन टी ए जी आई क्या है इसके बारे में थोड़ा सा पढ़ते हैं। इसके अलावा यह बताया गया कि पंद्रह से सत्रह जो एज ग्रुप है इसको लेकर जो प्रोग्रेस हो रही है वो बहुत तेज़ी से एक तरीके से वैक्सीनेशन इस एज ग्रुप में बच्चे या अडोलसेंट जो है वो करवा रहे हैं और तेज़ी से इस पूरे पॉपुलेशन है इस एज ग्रुप की उसमें कवरेज जो कंप्लीट हो जाएगा जनवरी के एंड तक, ठीक है। तो बारह से चौदह एज ग्रुप के बीच में जो वैक्सीनेशन है वो मार्च के अंदर शुरू हो सकता है, ये जानकारी दी गई एन के अरोड़ा जो कि चीफ चेयरमैन है कोविड नाइन्टीन वर्किंग ग्रुप के, जिसको national TECHNICAL advisory group of immunisation बोला जाता है। यहाँ पर बताया गया कि सेवन पॉइंट फोर करोड़ जो है पॉपुलेशन है पंद्रह से सत्रह एज ग्रुप में, ठीक है, जिनमें से थ्री पॉइंट फोर फाइव करोड़ लोगों एडोलसेंट ने इसके अंदर वैक्सीनेशन लगवा ली, पहली डोज लगवा ली है और सेकंड डोज जो है ट्वेंटी एट डेज के बाद लगेगी। तो इस हिसाब से एक एस्टिमेशन लगाया जा रहा है कि फरवरी एंड तक जो है इस एज ग्रुप में वैक्सीनेशन कंप्लीट हो जाएगा और उसके बाद ट्वेल्व टू फोर्टीन एज ग्रुप को इसके अंदर इंक्लूड करने को लेकर प्लानिंग है, राइट। तो इसके बारे में, इसके अलावा देश के अंदर वैक्सीनेशन का स्टेटस क्या है उसके बारे में डिस्कशन बत-, बताया गया कि भारत के अंदर सिक्सटी प्लस या सिक्सटी विद कोमॉर्बिडिटीज़ को बूस्टर डोज लगाई जा रही है, फंड, हेल्थ केयर या फ्रंट लाइन वर्कर को वैक्सी-, जो है वो बूस्टर डोज या प्रिकॉशन डोज जो है वो लगाई जा रही है। ये सारी चीज़ों के बारे में जानकारी दी गई, जो बेसिक बेसिक सी जानकारी है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर बताया गया कि कथक लीजेंड जो है painted a divine romance on stage. यहाँ पर एक इम्पोर्टेंट कथक एक तरीके से बोल सकते हैं परफॉर्मर बिरजू महाराज जो है उनका निधन हो गया, उन्हीं के बारे में बताया गया, उनकी एक तरीके से इन, अ, रिव्यू किया गया, उनकी लाइफ को जो है एनालिसिस किया गया है। यहाँ पर कथक लीजेंड पंडित बिरजू महाराज के निधन के बाद, ठीक है। यहाँ पर आप देखेंगे एक डांस फॉर्म के बारे में बात हो रही है, कथक। देश के अंदर बहुत सारे क्लासिकल डांस जो है परफॉर्म किए जाते हैं। आप लोगों को नीचे कमेंट करना, सर्च करना, गूगल करिए, आप किसी बुक से हेल्प लीजिए, केवल क्लासिकल डांस, ठीक है। आपको नीचे कमेंट करना कि देश के अंदर क्लासिकल कैटेगरी के अंदर कौन-कौन से डांस फॉर्म आती है और किस किस राज्य में, आपको उसके सामने ये भी मेंशन करना है कि ये पर्टिकुलर फॉर्म जो है किस स्टेट के अंदर परफॉर्म की जाती है, वो आपको नीचे कमेंट करने हैं। ये सेकंड क्वेश्चन होगा। पहला क्वेश्चन मैं रिपीट कर रहा हूँ, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जो है कौन-कौन से रिपोर्ट पब्लिश करता है, और सेकंड जो है देश के अंदर क्लासिकल जो डांसेज है उनकी कैटेगरी में कौन-कौन से डांसेज आते हैं, वो आपको नीचे कमेंट करना है। इसके बाद वर्ल्ड अफेयर या दुनिया भर में क्या चीज़ें चल रही हैं उन सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे। अभी हमने फ्रंट पेज में पढ़ा था कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का सेशन हुआ जिसके अंदर भारत के प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी स्पीच दिया और चाइना के प्रेसिडेंट ने भी इसको में स्पीच दिया, अपना भाषण दिया। तो इन्होंने क्या इंपॉर्टेंट बात बोली है उसको थोड़ा सा हम पढ़ेंगे कि चाइना के जो प्रेसिडेंट है ये पूरा का पूरा इनका जो स्पीच है इनके आ, किसके ऊपर बेस्ड है और क्या इंपॉर्टेंट बातें इन्होंने बोली। सबसे पहले टाइटल लिखा गया है कि Xi Jinping reject cold war mentality. Cold war वाली जो मेंटलिटी है उसको रिजेक्ट किया इन्होंने। जैसे अगर आपको याद हो सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद यूएसएसआर और नाटो, यूएस और उसके अलायंस, जिसको नाटो अलायंस भी बोल सकते हैं, उनके बीच में कोल्ड वार चला था। यानी डायरेक्टली वार नहीं हुआ था, इनडायरेक्टली जो है वो वार हुआ। माना जाता है कि युद्ध जो है वो इनडायरेक्टली दो विचारधाराओं के बीच में युद्ध था, कम्युनिज्म और कैपिटलिज्म, ठीक है, यानी एक तरीके से पूंजीवाद और साम्यवाद के बीच में एक तरीके से आइडियोलॉजिकल वॉर आप इसको बोल सकते हैं। इसके अलावा चाइनीज़ प्रेसिडेंट ने ये प्लेज किया कि एक बिलियन एडिशनल डोज जो है कोविड नाइन्टीन की दूसरे देशों को ये सौंपेंगे या उनको जो है डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। चाइनीज़ प्रेसिडेंट शी जिनपिंग ने दो इंपॉर्टेंट बातें बोली जो कि हमने फ्रंट में पढ़ी, वो सेम रिपीटेड है कि कोल्ड वार की मेंटलिटी को छोड़ना होगा। इस जियोपॉलिटिकल टेंशन जो लगातार बढ़ रही है, कहाँ पर यूनाइटेड स्टेट के साथ इनके जो जियोपॉलिटिकल इशू है उनके वो लगातार इंक्रीज हो रहे हैं। इनके अलावा वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का वर्चुअल सेशन हो रहा था और वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के वर्चुअल सेशन जो है दावोस स्विट्जरलैंड के अंदर हुआ, जिनमें इन्होंने बताया कि चाइना जो है वैक्सीन को शेयर करने के मामले में, क्लाइमेट चेंज के साथ फाइट करने के मामले में, डेवलपमेंट को प्रमोट करने के मामले में, इन सब चीज़ों को लेकर जो लगातार जो है वो एक तरीके से पूरी दुनिया के साथ कोऑर्डिनेशन करेगा। इनके अलावा चाइना के ऊपर कई सारे एलिगेशन भी है। कई सारे एलिगेशन की अगर हम बात करते हैं, खासकर यूनाइटेड स्टेट और चाइना के बीच में जो बायलैटरल इश्यूज़ हैं उनमें कई सारे इश्यूज़। पहला, ताइवान को लेकर जो है वो चाइना काफ़ी एग्रेसिव रहता है कि ताइवान के साथ अगर आप रिलेशन बनाएंगे तो आपके जो है वो रिलेशन चाइना के साथ ख़त्म हो सकते हैं, ख़राब हो सकते हैं, ठीक है। सिंपल सी बात है, चाइना ये मानता है कि वन नेशन थ्योरी के अंडर जो है वो चाइना की ही ये टेरिटरी है ताइवान और हांगकांग, और ताइवान ये मानता है कि भाई हम इंडिपेंडेंट कंट्री है। लिथुआनिया ने ताइवान का जो परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव, रिप्रेजेंटेटिव ऑफिस वहाँ पर ओपन कर दिया था, तो लिथुआनिया वो कंट्री बन चुकी है जिनके साथ चाइना ने ऑफिशियली अपने जो बायलैटरल रिलेशन है वो ख़त्म कर लिए हैं, ठीक है। इसके अलावा इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी को लेकर काफ़ी ज़्यादा विवाद होता है। इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी का मतलब होता है इसमें कई सारे, अ, सब्जेक्ट्स आते हैं, जैसे कॉपीराइट है, पेटेंट है, ट्रेड सीक्रेट है, ठीक है, ज्योग्राफिकल इंडिकेशन है, आपने इस तरह के वर्ड सुने होंगे, ये सारी चीज़ें इसके अंदर आती है। ट्रेड को लेकर दोनों के बीच में इश्यूज रहते हैं। टैरिफ वॉर जब हम सुनते हैं तो इन दोनों के बीच में काफ़ी ज़्यादा एक्टिव है। ह्यूमन राइट्स के वॉलेशन को लेकर दोनों कंट्री एक दूसरे के आमने सामने होती है। खासकर चाइना के अंदर, हांगकांग के अंदर जो एक तरीके से, अ, डेमोक्रेटिक, डेमोक्रेसी को सपोर्टर है उनके बीच में और डेमोक्रेसी के अगेंस्ट है उनके बीच में ह्यूमन राइट्स का वॉलेशन हो, या आप देखेंगे जिनजियांग रीजन के अंदर उइगर एथनिक ग्रुप को लेकर हो, इन सब इश्यूज़ को लेकर चाइना और यूएस के बीच में काफ़ी ज़्यादा इश्यूज़ है। और most important South China Sea, अ, के अंदर भी दोनों के एक तरीके से डिफरेंसेस देखने को मिलेंगे। साउथ चाइना सी पर चाइना क्लेम करता है कि ये हमारी पूरी टेरिटरी है, यूएस बोलता है कि ये ओपन टेरिटरी है, किसी एक कं-, अ, कंट्री की जो है ये टेरिटरी नहीं है, एरिया नहीं है, ठीक। लेकिन इन सब आप देखें कितने ज़्यादा विवादित क्षेत्र है, इन इन एरियाज़ के अंदर इन दोनों के बीच में डिफरेंसेस है। लेकिन आपको जान के हैरानी होगी कि थर्ड लार्जेस्ट ट्रेड पार्टनर है कौन, अ, यूएस। अगर आप इसको ग्रुप के हिसाब से देखेंगे, जैसे यूरोपियन आसियान, उसके बाद यूरोपियन यूनियन और फिर यूएस। तीसरा इंपॉर्टेंट ट्रेड पार्टनर इनका नज़र आएगा आपको अमेरिका। इसके बाद यहाँ पर ये बोला, अ, यहाँ पर इन्होंने बोला कि हम पीसफुल कोएग्जिस्टेंस को चाहते हैं, शांति से हम एक, एक साथ रहना चाहते हैं। लेकिन चाइना के जो प्रेसिडेंट ये जो बातें बोल रहे हैं, इनका एक्चुअल में और रियलिटी में कोई लेना देना नहीं है। ये जब जो बात बोलते हैं ठीक अपोजिट करते हैं और ये विरोध करते हैं कि प्रोटेक्शनिज्म, संरक्षणवाद और यूनिलैटरलिज्म जो डिसीजन लिए जाते हैं वो सही है, वो नहीं लिए जाने चाहिए, किसी भी कंट्री को मदद नहीं करने वाले हैं। और यहाँ पर इन्होंने बताया कि हम 2020 से लगातार मदद कर रहे हैं। 2020 से ये कहीं पर गए नहीं हैं, कोविड नाइन्टीन जब से हुआ है। और इन्होंने बोला कि वैक्सीनेशन को लेकर हम मदद कर रहे हैं, चाहे अफ्रीका हो, साउथ ईस्ट एशिया हो। और इसके अलावा हम हमेशा रेडी रहेंगे किसी भी तरह की एक तरीके से अगर इकोनॉमी को वाइडर करने के कॉन्टेक्स्ट में हो। हालांकि अभी भी बहुत ज़्यादा रिस्ट्रिक्शन है, चाइना के अंदर बहुत सारी कंपनी एंटर नहीं कर सकती, कुछ इस तरीके से रिस्ट्रिक्शन वहाँ पर लगाए गए हैं, चाहे वो इंडस्ट्रीज़ को लेकर हो, कंपनीज़ के लिए प्रॉपरली ओपन नहीं किया गया है। देखिए चाइना वो कंट्री है जो तेज़ी से ग्रोथ कर रही है इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव से, इसमें नो डाउट, बट ये जो ग्रोथ है वो ह्यूमन राइट्स को लेकर कई बार मतभेद होता है कि ह्यूमन राइट्स के ऊपर ये ग्रोथ हो रही है, इसका क्या मतलब है। जैसे अगर आप देखेंगे चाइना के अंदर, मैंने थोड़े दिन पहले बताया भी था, चाइना के अंदर एक पॉलिसी आई कोविड नाइन्टीन के साथ ही, zero covid nineteen, zero covid policy, जिसके अंदर हर हालत में कोविड नाइन्टीन केसेस को जीरो करना है, उसमें ह्यूमन राइट्स से कोई लेना देना नहीं होगा, यानी आपको फोर्सफुली आपको मूवमेंट नहीं करने देगी किस, करने देंगे किसी भी सिचुएशन के अंदर। और इसके बाद हमने उसके अंदर पढ़ा भी था कि कई बार ये होता है, खासकर अभी 2000 अगर आप 22 की बात कर रहे हैं तो जियान इनका एक रीजन है, वहाँ पर पढ़ लेना जियान के अंदर लॉकडाउन का क्या मतलब होता है। देश के अंदर भारत में हम देखते हैं लॉकडाउन शब्द सुनते ही काफ़ी ज़्यादा निराशा आती है और बहुत सारे कंट्रीज़ के अंदर प्रोटेस्ट देखने को मिलता है। लेकिन यहाँ पर जियान के अंदर जो है बड़े लेवल पर रिस्ट्रिक्शन लगाए गए थे और इवन सिंगल मोमेंट करने की भी परमिशन नहीं थी, ठीक है। वेस्टर्न कंट्री में, डेमोक्रेटिक कंट्री के अंदर आपको प्रोटेस्ट देखने को मिलेंगे, लेकिन चाइना में अगर किसी व्यक्ति ने प्रोटेस्ट किया तो उस प्रोटेस्ट को ये बदल देते हैं प्रिजन के अंदर, जेल के अंदर, ठीक है। और उसके बाद कब रिलीज होंगे ये पता नहीं। एक बहुत ही पॉपुलर यहाँ की टेनिस प्लेयर है, उन्होंने एलिगेशन लगा दिया था इनके किसी ऑफिशियल के अगेंस्ट। उसके बाद वो टेनिस प्लेयर गई कहाँ पर, कई दिनों तक तो यही पता नहीं चला था। तो वे ये बहुत ज़्यादा एक तरीके से वोलेशन करते हैं ह्यूमन राइट्स के मामले में। इसके बाद जर्मनी ने कहा कि भाई हम गारंटी देते हैं यूक्रेन की सिक्योरिटी को लेकर, सॉरी हम एक तरीके से यूक्रेन की सिक्योरिटी को लेकर गारंटी देंगे और बहुत सारी कंट्री मिलकर यूक्रेन को सपोर्ट करेंगे। यूक्रेन और रशिया के बीच में जो घमासान है, खासकर वेस्टर्न कंट्री और रशिया के बीच में यूक्रेन को लेकर, इन कंट्री को लगता है कि यूक्रेन को ये कभी भी इन्वेड कर सकते हैं, कभी भी इसको एक तरीके से अपने अधिकार क्षेत्र में ले सकते हैं। लेकिन रशिया ये बोल रहा है कि हमारा इस तरह कोई प्लानिंग नहीं है, जो आप एलिगेशन लगाते हैं ये सिर्फ एलिगेशन है, रियलिटी नहीं है। इसके अलावा बहुत सारी कंट्री ने, खासकर नाटो ग्रुप ने साइबर सिक्योरिटी को लेकर एक एग्रीमेंट किया। रिसेंट में हमने पढ़ा था कि साइबर अटैक हुए थे यहाँ पर यूक्रेन के अंदर, तो उसी को सिक्योर करने के लिए आने वाले टाइम में इस तरह की चीज़ें ना हो, इनका एक एग्रीमेंट जो है आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा इस पूरे कॉन्टेक्स्ट में। तो रशिया, यूक्रेन और वेस्टर्न कंट्री, खासकर यूएस और इसके नाटो अलायंस जो है, उनके बीच में घमासान लगातार जारी है। कोई सॉल्यूशन फिलहाल नज़र नहीं आएगा और दोनों के बीच में इंपॉर्टेंट। अगर ये जर्मनी ये बात बोलता तो इसका एक इम्पोर्टेंट पॉइंट ये भी है, जर्मनी वो कंट्री है यूरोपियन यूनियन में या यूरोप की कंट्री में जो कि यहाँ से बड़ी मात्रा में रशिया से गैस के ऊपर डिपेंड करती है। अगर यूरोप के और रशिया के रिलेशन ख़राब होते हैं तो जो यहाँ पर रशिया, यूरोपियन कंट्री के अंदर जो डिपेंडेंस है रशियन गैस के ऊपर, ये काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्ब हो सकती है, पॉसिबिलिटी है। और एक नई गैस पाइपलाइन जो है नॉर्ड स्ट्रीम 2 पाइपलाइन करके, इसका अप्रूवल अभी होना बाकी है, लेकिन ये लगभग लगभग कंस्ट्रक्शन कर दी जा चुकी है। दिक्कत ये भी है रशिया के सामने भी दिक्कत है, अगर वेस्टर्न कंट्री से उनके रिलेशन बिल्कुल ख़राब हुए या एक तरीके से जीरो हो गए तो इकोनॉमी जो पहले से कॉन्ट्रैक्शन फेस कर रही है, रशिया डिफेंस में सुपर पावर हो सकती है, डिफेंस के मामले में एक बड़ी कंट्री हो सकती है, बट इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव से रशियन इकोनॉमी जो है वो आ, सही कंडीशन के अंदर आप उसको कैटेगराइजेशन नहीं कर सकते। उनकी इकोनॉमी जो है वो उस लेवल की नहीं है जितनी यूएस या अगर आप देखेंगे चाइना या जापान, यूके, फ्रांस, इस तरह की इकोनॉमी देखते हैं उस लेवल पर आपको नज़र नहीं आएगी। इसके अलावा नॉर्थ कोरिया लगातार टेस्टिंग करती रहती है, फायरिंग इस कंट्री में हुई और मिसाइल को जैसे यहाँ पर फेस्टिवल की तरह सेलिब्रेट किया जाता है, टीवी पर लाइव दिखा दिखाया जाता है। जैसे यहाँ पर आप देखेंगे कि मिसाइल जो हमने टेस्टिंग करी है और जैसे ही मिसाइल टेस्टिंग होगी तो इनकी नेबरिंग कंट्री, चाहे वो जापान हो चाहे साउथ कोरिया हो, ये इस पर रिएक्ट करती है। चाइना इसके ऊपर बहुत ज़्यादा रिएक्ट नहीं करता क्योंकि चाइना के लिए एक इम्पॉर्टेंट फ्रेंड की तरह है, तो उनके ऊपर बहुत ज़्यादा चाइना बोलता नहीं है। इसके बाद बात करेंगे बिजनेस पेज, यानी जो लास्ट पेज है हमारे इस Newspaper के एनालिसिस का। और इसके अंदर अगर आप देखेंगे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जैसे यहाँ पर मेंशन किया गया सबसे पहले कि चाइना की इकोनॉमी की जो ग्रोथ है वो 8.1% हुई है और अब चाइना जो 18 ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी हो चुकी है। 18 ट्रिलियन डॉलर का मतलब ये है भारत अभी 3.1 ट्रिलियन डॉलर के आसपास इकोनॉमी है, हमसे लगभग 6 गुना बड़ी इकोनॉमी है, ठीक है। और जब हम बोलते हैं चाइना का बॉयकॉट करेंगे, चाइना का विरोध करेंगे, ये चीज़ें अगर इतनी बड़ी इकोनॉमी को देखते हैं जिसके ऊपर हमारी डिपेंडेंसी बहुत ज़्यादा है, 69 बिलियन डॉलर का ट्रेड डेफिसिट है, यानी हमने 97 पॉइंट समथिंग बिलियन डॉलर का जो है इंपोर्ट किया चाइना से, उस कंट्री का बॉयकॉट करना, विरोध करना, ये तब तक प्रैक्टिकल नहीं है जब तक हम उसका अल्टरनेट यहाँ पर प्रोवाइड नहीं करेंगे। इसको लेकर सेल्फ रिलायंट इंडिया, आत्मनिर्भर भारत जो है एक इम्पोर्टेंट इनिशिएटिव, अगर वो सक्सेसफुल हो जाता है, वो ऐसा नहीं कि 2022 में सक्सेसफुल हो जाएगा, उसमें टाइम लगेगा, गेम चेंजर हो सकता है। और अभी आप देखेंगे सेमीकंडक्टर को लेकर एक प्लान जो है बनाया गया सरकार के द्वारा, उसके अंदर भी सक्सेसफुल होता है तो भारत जो है, क्योंकि सेमीकंडक्टर का बहुत ज़्यादा यूटिलाइजेशन है खासकर ऑटो सेक्टर के अंदर या इलेक्ट्रॉनिक सेक्टर के अंदर, ये गेम चेंजर हो सकते हैं आने वाले टाइम में। लेकिन चाइना में ठीक है ग्रोथ यहाँ पर इतनी होगी, टोटल इकोनॉमी इनकी 18 ट्रिलियन डॉलर की होगी, लेकिन दिक्कत है यहाँ पर भी। दिक्कत क्या है कि यहाँ की जो पॉपुलेशन है या जो बर्थ रेट है वो बहुत ज़्यादा स्लो हो चुकी है। और बर्थ रेट अगर बहुत ज़्यादा स्लो होगी या एक तरीके से एक अगर आप देखेंगे अगर प्रति परिवार एक बच्चे के से भी कम यहाँ पर हो गया, 0.8 के आसपास हो गया, तो पॉपुलेशन एजिंग हो जाएगी। दे भारत के अंदर अच्छी बात क्या है कि भारत की पॉपुलेशन यंग पॉपुलेशन है, हमारे पास टैलेंट है, लेकिन यहाँ पर न केवल चाइना में, जापान में, साउथ कोरिया में इनकी पॉपुलेशन एजिंग हो रही है, बूढ़ी हो रही है इनकी जनसंख्या, और एक्टिव ग्रुप नहीं होगा, अगर वर्किंग पॉपुलेशन नहीं होगी तो इनकी इकोनॉमी पर आज से ठीक 10 साल बाद, 15 साल बाद जो है वो नेगेटिवली ये रोल प्ले करेगा। इसके अलावा कोविड नाइन्टीन ने इनकी इकोनॉमी को भी डिस्टर्ब किया, लेकिन कोविड नाइन्टीन में भी इनकी इकोनॉमी में ने भी जो है पॉजिटिवली ग्रोथ करी थी। ये पहली ऐसी कंट्री होगी, बड़ी कंट्री, बड़ी इकोनॉमी, जिन्होंने कोविड नाइन्टीन के फेस के अंदर भी जो है वो इकोनॉमिकली ग्रोथ किया। इसके पीछे दो वजह, एक तो जीरो कोविड पॉलिसी और क्योंकि बहुत ज़्यादा डिपेंडेंसी है ग्लोबल सप्लाई चेन को लेकर चाइना के ऊपर, तो दो बड़े वजह जिसकी वजह से चाइना की इकोनॉमी पॉजिटिवली ग्रोथ करी। इसके बाद यहाँ पर बताया गया कि अलार्मिंग ड्रॉप हो रहा है, यहाँ पर चाइना की जो बर्थ रेट है वो मैं 0.8 बोल रहा था, लेकिन यहाँ पर 0.34 थाउज पर थाउजेंड है, जो कि बहुत ही कम है। ठीक है, बहुत ही कम आपको नज़र आएगी। इन्होंने इससे पहले अगर आपको याद हो टू चाइल्ड पॉलिसी है फॉलो करी, वन टू चाइल्ड पॉलिसी हुई, बाद में बोला कि भाई थ्री चाइल्ड पॉलिसी इसमें अलाउंस की जाएगी। इन्होंने वन से लेकर सेकंड दो चाइल्ड, थ्री चाइल्ड सारी पॉलिसी जो है फॉलो कर ली, लेकिन जो यहाँ का जो बर्थ रेट है वो काफ़ी स्लो हो गया। Zero point three four पर थाउजेंड अगर है तो ये आने वाले टाइम में ये अच्छे संकेत नहीं है चाइना की पॉपुलेशन के पर्सपेक्टिव से, यंग पॉपुलेशन के पर्सपेक्टिव से। और इसका 1960 में जैसे माओ ने एक ग्रेट लीप फॉरवर्ड करके प्लान बनाया था, उससे भी लोअर आपको नज़र आती है यहाँ पर। जब वन चाइल्ड पॉलिसी और ये सारी चीज़ें आई थी उनके, उनसे भी कम आपको यहाँ पर नज़र आएगी। इसके अलावा इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन एक रिपोर्ट पब्लिश करता है जिसका नाम है world employment and social outlook. इसके अंदर बताया गया कि जो जॉब की जो कंडीशन है वो अभी भी प्री कोविड लेवल तक नहीं और 2023 तक जो है हम लोग उसमें शामिल हो पाएंगे। 2023 तक एटलीस्ट हम, हमें समय लगेगा इसको लेकर, क्योंकि अभी भी अनसर्टनिटी, अनसर्टनिटी है जो जॉब्स रिकवरी उसके मामले में। मैंने एक बार बोला था कि अगर जो ऑथेंटिक डेटा होता है उसके कॉन्टेक्स्ट में आईएलओ इस तरह के ऑर्गेनाइजेशन का आप इस्तेमाल करिए। इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन है, भारत की किसी मिनिस्ट्री का डेटा है, भारत की किसी राज्य सरकार की कोई किसी ऑफिशियल वेबसाइट का डेटा है, या किसी यूनाइटेड नेशन और उसकी एसोसिएट या उसकी अलाइज या एक तरीके से एसोसिएट एजेंसीज है, उनका कोई डेटा आप इस्तेमाल करिए, ये ऑथेंटिक डेटा के अंदर कंसिडर किए जाएंगे। तो आज के The Hindu News Analysis में इतना ही। थैंक यू ऑल, जय हिंद।